नमस्कार दोस्तों, IndianMoney.com Hindi पर आपका स्वागत है। मेरा नाम है Fayaz. जिस तरह से हम एज ए रेगुलर इन्वेस्टर अपने पोर्टफोलियो में इक्विटी भी रखते हैं, डेट भी रखते हैं और gold भी रखते हैं, ठीक उसी तरह से हमारे देश की सरकारें भी और दुनिया भर की सरकारें भी अपने पोर्टफोलियो में gold रखना पसंद करती हैं, क्योंकि gold रखने के बहुत सारे फायदे हैं। gold आपको बेसिकली इन्फ्लेशन के अगेंस्ट एक तरह का हेज होता है। जिस तरह से हम लोग जब नोटिस करते हैं कि जब भी इक्विटी मार्केट डिप होता है तो gold के प्राइसेस उठते हैं। इतना ही नहीं, बहुत सारे देशों में अगर आपको करेंसी प्रिंट करना है तो आपके पास gold के reserves होने चाहिए। उसी तरह से या उसी की बुनियाद पर आपको आपकी कंट्री का जो reserve बैंक होता है या जो सेंट्रल बैंक होता है वो gold के नोट्स या फिर आपके रेगुलर करेंसी के नोट्स प्रिंट करने की अनुमति देता है। इसलिए आज के वीडियो में हम नजर डालेंगे कि दुनिया भर के कौन से कौन से ऐसे 10 बड़े कंट्रीज हैं जिनके पास पूरी दुनिया का सबसे ज्यादा gold है। इतना ही नहीं, यहाँ पर हम उनके gold reserves के बारे में भी बात करेंगे, प्लस उनके फॉरेक्स reserve के बारे में भी बात करेंगे कि अगर उनको कल के दिन किसी और कंट्री के साथ ट्रेड करना है तो उन्होंने किस तरह से अपना उनके टोटल जो वैल्यूएशन है, जो कैपिटल है उनका, उसमें से कितना परसेंट उन्होंने gold में रखा है, हम लोग उस पर भी नजर डालेंगे। तो एक एक करके इन सारे 10 Countries के बारे में हम जानेंगे। तो सबसे पहले तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आप हमारे आने वाले हर एक अपडेट को मिस ना करें। और अगर आप personal finance, career building, farming और Business के बारे में सीखना चाहते हैं तो डाउनलोड करें Financial Freedom App, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। प्रोमो कोड में अगर आप मेरा नाम लिखेंगे तो आपको होगा दुगना फायदा, क्योंकि आपको मिलेगा 2000 रुपए तक का स्कॉलरशिप एब्सोल्युटली फ्री। तो चलिए अब बिना किसी देरी के सीधा पॉइंट पर आते हैं और आपको इस टेबल की ओर ले जाते हैं। तो अगर आप इस टेबल पर ध्यान दें तो यहाँ पर जो सबसे पहला नाम आपको दिखेगा वो है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। यहाँ पर देखिए इनके gold reserves जो है टन्स में बता रहा हूं मैं आपको 8133.5, यानी कि 8133.5 टन gold है इनके पास, जो इनके फॉरेक्स reserve का लगभग 78.7% है। इस लिस्ट में दूसरा है जर्मनी, जो कि अपने gold reserve tons में रखते हैं लगभग 3362.4, यानी कि उनके फॉरेक्स reserve में gold का परसेंटेज भी काफी ज्यादा है, जो कि दिखाता है 76.1%। इस लिस्ट में तीसरा है इटली, जिसने रखा है लगभग 2451.8 टन gold अपने reserves में, जो कि उनके फॉरेक्स reserve का बन जाता है 70.7%। फिर बात करते हैं फ्रांस की, जहां पर आपको देखने को मिलेगा कि 2436.2 टन gold है इनके पास, जो कि इनके फॉरेक्स reserve का 66% है। रशिया का यहां पर देखिए 2298.5 टन gold है उनके पास और ये उनके फॉरेक्स reserve का थोड़ा सा कम है, यानी कि 23.7%। बात करें अगर चाइना की तो यहां पर देखिए उनके पास 1948.3 टन gold है, जो कि उनके फॉरेक्स reserve का दिखाता है 3.5%। फिर बात करते हैं स्विट्जरलैंड की, जहां पर आप देख ही सकते हैं कि 1040 टन gold है उनके पास, जो कि उनके फॉरेक्स reserve का बन जाता है वन परसेंट। और फिर बात करते हैं जापान की, जहां पर आप देख सकते हैं 765.2 टन gold है इनके पास, जो कि उनके फॉरेक्स reserve का बन जाता है 3.3 परसेंट। और अब बात करते हैं हमारे देश की, भारत की। यहाँ पर देखिए 676.6 टन gold है हमारे कंट्री में पूरा, जो कि हमारे फॉरेक्स reserve का महज 7 परसेंट बताता है। और आखिर में बात करते हैं नेदरलैंड्स की, जो कि आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पर 612.5 टन gold है इनके पास, जो कि इनके फॉरेक्स reserve का लगभग 69.0 परसेंट है। यहाँ पर बेसिकली इसका मतलब यह होता है कि हमारे देश का gold सरप्राइजिंगली बाकी देश की तुलना में काफी कम है, जो gold हमारी देश की सरकारों के पास है। तो इस तरह से आपको समझ में आ रहा होगा कि gold की अहमियत क्या है। gold डेफिनेटली आपको अपने पोर्टफोलियो में रखना चाहिए। आज के दौर में जहां इतने सारे अलग-अलग इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस खुल गए हैं, एवेन्यूज खुल गए हैं हमारे देश में, आप इक्विटीज में निवेश कर सकते हैं, म्यूचुअल फंड में निवेश कर सकते हैं, गवर्नमेंट की स्कीम्स में निवेश कर सकते हैं, यहाँ तक कि कुछ लोग क्रिप्टो में भी निवेश कर रहे हैं। ऐसे में gold को आप इग्नोर मत करिए, gold आपके प्रोफाइल में होना चाहिए। एक 10% एटलीस्ट आपके टोटल पोर्टफोलियो का gold में निवेशित होना चाहिए, क्योंकि आप देख ही सकते हैं कि आज की तारीख में मार्केट काफी ज्यादा टर्बुलेंस से गुजर रहा है, मार्केट काफी वॉलेटाइल है, बहुत मुमकिन है कि मार्केट क्रैश हो सकता है। ये मैं दावे के साथ नहीं कह सकता हूं, ये तो हमें देखना पड़ेगा आगे कैसा वक्त आता है। लेकिन इस तरह की सिचुएशंस में इट्स वेरी नाइस कि अगर आप अपने पोर्टफोलियो में थोड़ा बहुत gold मेंटेन करें तो। अगेन gold के ऊपर हमने बहुत सारे courses बनाए हैं Financial Freedom App पर, जहां पर हमने आपको बताया है कि gold में निवेश करने का सबसे सही तरीका क्या है। इंटरेस्टिंगली gold की ज्वेलरी खरीदना सबसे अच्छा और स्मार्ट तरीका नहीं है। अगर आप सीखना चाहते हैं कि gold में किस तरह से आप निवेश करके ज़्यादा से ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं, तो प्लीज़ डाउनलोड करिए Financial Freedom App, जहां पर हमने 75 से भी ज़्यादा courses बनाए हैं छह अलग-अलग भाषाओं में, जो कि आपको सिखाएंगे कि gold में निवेश करने का सबसे स्मार्ट तरीका कौन सा है। अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आप हमारे आने वाले हर एक अपडेट को देख पाएं। और मैं मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में। मेरा नाम है Fayaz और आप देख रहे हैं IndianMoney.com।